Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 17। तो ध्यान दीजिएगा, two circular cylinders of equal volumes, okay, of equal volumes have their heights in the ratio one is to two. Find the ratio of their radii. क्या कह रहा है कि दो circular cylinders हैं, ठीक है, और उनके जो वॉल्यूम्स हैं दोनों के वो इक्वल है, and their heights in the ratio, और उन दोनों का जो हाइट का जो रेशियो है वो वन इज टू टू दिया हुआ है। मतलब कहने का मतलब ये है कि दोनों circular cylinder का वॉल्यूम इक्वल है और हाइट का रेशियो मतलब वन इज टू टू दिया हुआ है। मतलब एक का हाइट यदि मान लीजिए वन सेंटीमीटर है तो दूसरे का टू सेंटीमीटर होगा। मतलब कि पहले वाले का जो हाइट है वो आ, मतलब दूसरे वाले का जो हाइट है वो पहले वाले के दोगुना है। कहने का मतलब यही है, ठीक है। तो हाइट के डिफरेंस से आप सोच रहे होंगे कि इक्वल वॉल्यूम कैसे हो जाएगा। यदि आप ये सोच रहे होंगे तो मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पर मान लीजिए कि एक सिलेंडर है, ये ले लेते हैं, और इसकी मान लीजिए हाइट है, ये मान लीजिए कि हाइट है इसकी x, ठीक है। यदि इसकी हाइट x है तो इसके दोगुना वाले हाइट एक बनाते हैं, एक ऐसा सिलेंडर बनाते हैं जिसका दोगुना हाइट है लेकिन वॉल्यूम सेम होना चाहिए। मतलब जो इसके अंदर स्पेस है ना, जो ये पहले वाला जो स्पेस जितना ऑक्यूपाई करेगा उतना ही सेकंड वाला भी करना चाहिए, लेकिन उसकी हाइट ज़्यादा होनी चाहिए। तो क्या करना पड़ेगा, आपको रेडियस छोटा लेना पड़ेगा, है कि नहीं। रेडियस यदि पतला ले लेंगे तो ये दोगुना कर सकते हैं आप इसको, आप इसको जो है दोगुना लंबा कर सकते हैं, और दोनों की वॉल्यूम जो है, दोनों की जो कैपेसिटी है या वॉल्यूम है वो दोनों सेम रहेगा। मतलब आप इसकी हाइट जो है टू एक्स कर सकते हैं, ये ये मान सकते हैं टू एक्स, लेकिन इसमें जो एयर का जो वॉल्यूम है या कुछ भी मतलब इसका जो स्पेस है वो उतना ही होगा जितना इसका होगा। तो मतलब ये हाइट अलग अलग दे दिया है वन इज टू टू, और इसी को मान लेंगे एक्स एक्स और दूसरे को मान लेंगे टू एक्स हाइट, ओके। उसके बाद हमें निकालना यह है कि पहले वाले का जो रेडियस है, मान लीजिए ये पहले वाले का रेडियस है आर वन और दूसरे वाले का रेडियस मान लीजिए है यहाँ से लेकर के यहाँ तक, ये ये है आपका are to. तो आर वन और are to में रेशियो पूछ दिया है बस, ओके। तो सॉल्यूशन करते हैं यहाँ पर। तो पहले हम मान लेते हैं यहाँ पर हाइट का एग्जैक्ट अमाउंट। तो let the heights of two circular cylinders, two circular cylinders be h1 is equal to x units। देखिए यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ यूनिट्स, मतलब यहाँ पर आप सेंटीमीटर में यूज करिए या मीटर में यूज करिए, किसी भी एक यूनिट में यूज कर सकते हैं। तो एच वन मान लीजिए हमने एक्स यूनिट्स, यहाँ पर यूनिट नहीं दिया है कुछ भी तो इसीलिए मैंने कॉमन मान लिया यूनिट्स, ठीक है। अब यहाँ पर एच टू ले लेते हैं, मतलब कि हाइट ऑफ सेकेंड सिलेंडर, और ये मान लेते हैं टू एक्स यूनिट्स। क्यों हमने टू एक्स कहा है यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर रेशियो में दिया हुआ है यहाँ पे टू, पहले वाले में एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा एक्स यूनिट्स, दूसरे में यहाँ रेशियो में मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा टू एक्स यूनिट्स, ठीक है।
हमें फाइंड करना है कि R one is to R two कितना आएगा, ठीक है। नाउ अब ये दिया हुआ है, सिंस ये दिया हुआ है कि volume of, volume of one cylinder is equal to volume of another, मतलब कि दोनों का इक्वल है। फर्स्ट वाले का जो सिलेंडर का जो वॉल्यूम है वही इक्वल है सेकंड वाले का, मतलब कि पहले वाले का वॉल्यूम कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा pi R one square H one, है कि नहीं, इक्वल होगा दूसरे वाले वॉल्यूम के, मतलब pi R two square H two, है कि नहीं, यही होगा आपका। तो यहाँ पर आप कर रहे हैं क्या, क्या कि हमें actually R one upon R two निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आपको दिख रहा होगा आर वन यहाँ पर आर वन स्क्वायर है, यहाँ पर are to square है। तो हम आर वन और are to को एक साथ करेंगे और जितना भी बची हुई चीज़ें हैं वो राइट हैंड साइड में ले लेंगे। तो राइट हैंड साइड से हमें ये वाली जो क्वांटिटी है, ये वाली जो क्वांटिटी है, इसको हमें लेफ्ट में लाना है, मतलब are to square. तो कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पर ये जो आर वन स्क्वायर है ये यहीं पर रहने दीजिए और ये are to square को लेफ्ट में ला लीजिए, ऐसा कर सकते हैं ना इसको। और जितना इधर ले-, लेफ्ट साइड में जितना बचा हुआ है उसको सब राइट साइड में भेज दीजिए। तो राइट साइड में पहले से ही कुछ बचा हुआ रहेगा, मतलब पाई इंटू एच टू, ये पहले से ही है यहाँ पर, अपान कर देंगे pi into H one, right, इतना हो जाएगा ना। ओके, अब इतना हो गया। अब यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, थोड़ा सा यहाँ पे पाई पाई कैंसिल कर लेते हैं, मिलेगा हमें H two upon H one, मतलब हमें मिल जाएगा कि R one square upon R two square is equal to मिल जाएगा H two upon H one. और H two upon H one की वैल्यू क्या है, देखिए एच टू आपका टू एक्स है, लिख लेंगे two x upon H one की वैल्यू है एक्स, कट जाएगा एक्स वन is x cut जाएगा यहाँ पर, और मिलेगा आपको टू अपान वन। मतलब कि यहाँ पर हम अब यहाँ देखिए R one upon R two, यहाँ ध्यान दीजिएगा, यदि आपका A square upon B square रहता है तो आप इसको लिख सकते हैं इस तरीके से, ए अपान बी का होल स्क्वायर, है कि नहीं। तो यहाँ भी वही काम करेंगे, यहाँ पर लिख देंगे R one upon R two का होल स्क्वायर और ये इक्वल होगा टू अपान वन के। It implies, अब यहाँ पे बोथ साइड्स में क्या करेंगे, स्क्वायर रूट ले लेंगे, तो मिलेगा आपको R one upon R two is equal to square root of two upon one, और ये क्या आएगा, under root two upon one आएगा, क्योंकि वन का जो है स्क्वायर कर सकते हैं तो वन बाहर निकल सकता है, लेकिन टू नहीं निकल सकता, तो under root two upon one हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए R one upon R two equal to आ गया ना रूट टू अपान वन, तो यही तो रेशियो होता है।
R one upon R two जो निकालते हैं तो उसी को बोलते हैं रेशियो। इसका मतलब कि रेशियो आ गया है हमारा, इसको लिख सकते हैं हम ऐसे root, root two in root, root two is to one. This is the required ratio. तो hence, uh, hence ratio of the radii is root two is to one. This is your answer. Okay, तो यहाँ पे पूछा फाइनली यही है ना, find the, uh, ratio of the radii. तो रेशियो ऑफ द radii या root two is to one, this is the answer. तो thank you so much for watching, bye.